हेलो एवरीवन, आज है 19 सितंबर और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं RattanIndia Power के बारे में। पंद्रह रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा है, दो ढाई परसेंट का गिरावट आज हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। एक महीने का ग्राफ देखो तो तीन परसेंट का डिक्लाइन है और ग्राफ इंटरेस्टिंग है, देखो लगातार ये गिर रहा है और बीच बीच में देखो ऐसा नहीं कि इसने अटेम्प्ट नहीं करे, बीच बीच में इसने एक दो दिन की तेजी दिखाने की कोशिश करी, फिर गिरा, फिर कोशिश करी, फिर गिरा, फिर कोशिश करी, फिर गिरा और एक महीने के सबसे लोवेस्ट प्राइस पर है। तो देखा जाए तो कोशिश तो ये कर रहा है, लेकिन भाई साहब तेज़ी नहीं आ पा रही है और बाज़ार भी पिछले हफ्ते दस दिन से कुछ खास अच्छे मूड में नहीं रहा, बाज़ार में भी गिरावट है। आज तो भैया कुछ ज़्यादा ही गिरावट थी, स्पेसिफिकली स्मॉल कैप और मिड कैप में। बात करेंगे वीडियो में इस कंपनी के बारे में। छोटी सी कंपनी है, पिछले दो क्वार्टर बहुत अच्छे रहे इसके। अगर हम रिजल्ट्स की बात करें तो, तो बात करना बनता है कि यहाँ पर सिनारियो क्या बन रहा है, मौके हैं या धोखे हैं। देखिए वीडियो को शुरू कर उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे videos हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो पंद्रह रुपये का शेयर है, एक महीने से लगातार गिरावट देखने को मिल रही है। एक साल में देखो तो बेहतरीन रफ्तार भी है, एक सौ छः परसेंट की तेज़ी। और जो तेज़ी यहाँ पर बनी थी, एक बड़ी एक बड़ी तेज़ी जो यहाँ पर देखने को मिली थी वो यहाँ पर तब आई थी जब इनके वजह से मार्च क्वार्टर के नंबर्स बहुत अच्छे आए थे और जो तेज़ी की शुरुआत हुई वो शानदार थी। लेकिन उसके बाद जो गिरावट शुरू हुई वो लगातार गिर रहा है। पंद्रह रुपये का एक इनिशियल सपोर्ट था यहाँ पर, वो अब टूटता हुआ नज़र आ रहा है और अगर वो सपोर्ट टूट गया तो नीचे और बड़े करेक्शन देखने को मिल सकते हैं। पंद्रह रुपये का सपोर्ट अगर आप यहाँ पर देख सकते हो कि इससे पहले भी वहाँ से एक तेज़ी देखने को मिली थी, लेकिन अब वो टूट जाएगा तो दिक्कत होगी। और लगातार अगर आप देखो यहाँ पर तो एक डाउनवर्ड ट्रेजेक्टरी शो तो हो रही है, उसमें कोई शक नहीं है। एक डाउनवर्ड ट्रेजेक्टरी यहाँ पर ज़रूर है। बीस रुपये से लगातार ये गिरा है, ऑलमोस्ट कह सकते हैं कि पच्चीस परसेंट की गिरावट ये दिखा चुका है वहाँ से अगर हम देखें तो, और आगे और भी करेक्शन देखने को मिल सकते हैं। और जहाँ तक नज़र करें इनके वॉल्यूम्स की तो डेढ़ करोड़ से भी ज़्यादा के शेयर्स आज यहाँ पर ट्रेड होते नज़र आए। बड़ी क्वांटिटी में देखो ट्रेडिंग तो चल रही है इसके। जो ऑल टाइम हाई है वो पैंतालीस रुपये का है। एक टाइम था जब ये एक रुपये से नीचे भी ट्रेड कर रहा था। यहाँ पर इसका जो मार्केट कैप है वो आठ हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का इसका मार्केट कैप है। कंपनी के बारे में अगर हम बात करें तो according to money control user हर कोई कह रहा है खरीदारी करो। अगेन ये यूज़र्स होते हैं, ठीक, कोई एक्सपर्ट नहीं है, ना ही कोई ब्रोकरेज हाउस है, ये ये यूज़र्स है। और जहाँ तक देखा जाए इनके डिविडेंड के, तो हालांकि वो नहीं पे कर रहा है। रिजल्ट्स अगर आप देखोगे तो एक बड़ी तेज़ी यहाँ पर रेवेन्यू में दो हज़ार बाईस फाइनेंशियल ईयर में देखने को मिली थी, उसके बाद कोई बहुत बड़ा ग्रोथ नहीं आया है। प्रॉफिट वाइज अगर आप देखो तो कंपनी लगातार नुकसान में ही थी। ट्वेंटी ट्वेंटी फोर के क्वार्टर में अगर आप देखोगे तो वहाँ पर हमें तेज़ी देखने को मिली थी, ठीक है, और वो भी एक क्वार्टर में बड़ा प्रॉफिट आया था। यहाँ पर अगर आप देखो तो आप देख सकते हैं कि इनका जो प्रॉफिट था वो मार्च क्वार्टर में दस हज़ार छः सौ पैंसठ करोड़ का मुनाफा कमाया था, जबकि रेवेन्यू नौ सौ तेरह करोड़ का था। तो 913 करोड़ के रेवेन्यू में 10,600 करोड़ कोई तरीके से तुक नहीं बनता इसका, लेकिन पैसा कमाने की वजह थी कि ये वन टाइम प्रॉफिट था इसका, ठीक है। लेकिन अच्छी बात यह है, अच्छी बात है कि जो कंपनी अब तक लॉस कर रही थी, क्वार्टरली 500-600 करोड़ का लॉस कर रही थी, उसने पिछले दो क्वार्टर में प्रॉफिट करा है। लेकिन एक्चुअली में देखो तो एक क्वार्टर में वन टाइम प्रॉफिट हो गया, नेक्स्ट क्वार्टर में 93 करोड़ का प्रॉफिट हुआ ज़रूर है। अब सितंबर का क्वार्टर इंटरेस्टिंग होगा कि क्या ये वन टाइम प्रॉफिट बन के रह जाएगा या फिर लगातार अच्छे दिन शुरू हो रहे हैं इसके। तो अगेन इसके एक दो क्वार्टर और इंटरेस्टिंग है, एक दो क्वार्टर और इसके देखने रहेंगे कि वो कैसे आते हैं, उसके बाद कोई फैसला यहाँ पर लिया जा सकता है। और अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो, जब से ये गिरावट शुरू हुई है उन्नीस बीस पे था, तभी से मैंने एक ही चीज़ कही, इवन उसके बाद मैंने कई सारे videos बनाए हैं जहाँ पर मैंने एक ही चीज़ कही है कि अभी ख़रीदारी के मौके नहीं हैं। और अभी मैं कहूँगा कि मार्केट का हाल अच्छा नहीं है और जब बाज़ार में गिरावट होती है, स्मॉल कैप मिड कैप में बड़ी गिरावट हमें देखने को मिलती है, तो उन कंपनियों में ज़्यादा गिरावट आती है जिसने पिछले कुछ टाइम में बहुत ज़्यादा पैसा बना कर दिया होता है, जो फंडामेंटली अच्छे भी नहीं होते, और ये उनमें से एक ज़रूर है। हालांकि ये सुधर ज़रूर रहा है और उसके लिए इनके सितंबर के नंबर भी देखना इंटरेस्टिंग होंगे कि क्या वो भी प्रॉफिटेबल होते हैं कि नहीं। अगर सितंबर के नंबर्स अगर मान लीजिए कि नेगेटिव में आ गए, तब समझ लेना कि भाई साहब गिरावट और ज़्यादा यहाँ पर गहरा सकती है। और यही वजह है कि मैं अभी इतना ही कहूँगा, दूर बैठो, तमाशा देखो, सितंबर के नंबर्स एक बार आ जाने दो, कैसे आते हैं उसको देखो, उसके बाद कोई फैसला लो। हालांकि जब नंबर्स आएंगे तब हम बात करेंगे उसके बारे में। और जहाँ तक वैल्यूएशन देखें तो इसका पी ज़ीरो पॉइंट एटी सिक्स है, लेकिन समझना होगा कि ये क्यों इतना सस्ता देखने को मिल रहा है, क्योंकि एक, एक ही क्वार्टर में जब दस हज़ार छः सौ करोड़ का इनका प्रॉफिट था, उसके चलते ये इतना बड़ा हुआ है। वरना एक्चुअली में ये कोई अच्छा वैल्यूएशन पे नहीं ट्रेड कर रहा है, ठीक है, अभी के टाइम पर अगर आप वो हटा दो तो वहाँ से। और जहाँ तक इनके फाइनेंशियल देखें तो हमने देखा ही है कि भाई साहब लास्ट दो ही क्वार्टर अच्छे रहे इनके, कोई भी एनालिस्ट खरीदारी की बात यहाँ पर नहीं कर रहा है। जो हंड्रेड परसेंट बोल रहे थे वो मनी कंट्रोल यूजर्स थे, कोई फिना-, कोई एनालिस्ट नहीं था। शेयर होल्डिंग के बारे में अगर हम देखें तो प्रमोटर की होल्डिंग 44.06% की है, लेकिन प्रमोटर की उनमें से 39% से भी ज़्यादा की होल्डिंग गिरवी पड़ी हुई है, जो कि अच्छा साइन नहीं है। इंस्टीट्यूशन में म्यूचुअल फंड के पास 0.09% की होल्डिंग है, 6.54% डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन के पास है, 3.70% एफ आई लेकर बैठे हैं। रिटेल की होल्डिंग 22.05% की है और जो अदर पार्टीज़ है वो 23.57% का स्टेक यहाँ पर लेकर बैठे हुए हैं। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न कोई खास अच्छा नहीं, लेकिन अगर हम शेयर प्राइस देखें तो उसके हिसाब से ठीक ठाक है। पेनी स्टॉक के लिए कोई उतना बुरा शेयर होल्डिंग पैटर्न नहीं है ये। और अगेन देखो, मैं मानता हूँ कि पावर सेक्टर फ्यूचर में बहुत अच्छा करने वाले हैं, क्योंकि जो डिमांड है बिजलियों की वो बढ़ने ही वाली है, वो कम नहीं होगी।
बिजली की डिमांड, जो डिमांड है वो कभी भी कम नहीं होने वाली है फ्यूचर में, क्योंकि हम इलेक्ट्रिक व्हीकल्स वाले एरा में जा रहे हैं और उसको चलाने के लिए टू व्हीलर्स, फोर व्हीलर्स और जब हैवी व्हीकल्स का अडॉप्शन हमें देखने को मिलेगा, बहुत बड़े पैमाने पर बिजली लगने वाली है। मैन्युफैक्चरिंग में हम धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन उन कंपनियों के लिए जो कंपनी लगातार अपनी कैपेसिटीज़ बढ़ा रही है, वही कंपनी अपनी कैपेसिटी बढ़ा पाएगी जो अच्छा खासा प्रॉफिट कर रही होगी। और RattanIndia Power के नंबर से डिसाइड करेंगे आने वाले दो तीन क्वार्टर के कि इसका फ्यूचर कैसा हो सकता है। अगर सितंबर के क्वार्टर अच्छे नहीं आए, प्रॉफिट नहीं देखने को मिला, वापस अगर लॉस दिखा दिया तो हालत बद से बदतर होती नज़र आएगी और ये जो गिरावट है वो दोबारा गहराती नज़र आएगी। यहाँ पर अगर मैं इसकी ट्रेजेक्टरी देख रहा हूँ तो तो डेफिनेटली ये नीचे की तरफ ही जा रहा है, कहीं पर सपोर्ट नज़र नहीं आ रहा है। एक सपोर्ट पंद्रह रुपये का यहाँ पर ज़रूर था, वो भी अब यहाँ पर टूट चुका है। तो नेक्स्ट लेवल मैं कहूँगा कि यहाँ पर जो नेक्स्ट सपोर्ट लेवल है वो दस से बारह रुपये के आसपास बनना चाहिए। तो दूर बैठो, तमाशा देखो, जल्दबाजी मत करना यहाँ पर। ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है जब तक इनके रिजल्ट्स नहीं आ जाते हैं सितंबर क्वार्टर के। अगेन ये ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, कोई भी इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं है। ये वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। पसंद आए हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल पर अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और RattanIndia Power के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you. और लास्ट में इतना ज़रूर कहूँगा कि एक और कंपनी है रतन इंडिया एंटरप्राइज, सेवेंटी नाइन रुपीज़ का शेयर है, तीन परसेंट का फॉल हमें यहाँ पर देखने को मिला। एक महीने में ये भी देखा जाए तो एक तेज़ी दिखा रहा था, बाद में फिर से गिरावट शुरू हो चुकी है। और इसका ग्राफ भी इंटरेस्टिंग है, ups and downs, ups and downs यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। और अगर आप चाहते हैं कि मैं इसके ऊपर भी एक डिटेल वीडियो बनाऊँ तो कमेंट में इसका नाम लिखिएगा, जितनी ज़्यादा कमेंट आएगी उतना ही जल्दी वीडियो आएगा। Thank you.